प्रियागराज के संगा में अखलेश यादव ने अपने पिता मुलायम सिंग्यादव की अस्थियों का विसरजन किया 19 अक्टूबर को अखलेश यादव अपने परिवार के साथ यहां पहुँचे विदे विधान से सारी पूजा को संपन कराया और गंगा सनान भी किया इन तस्वीरों में अखलेश यादव सनातन की संस्कृति के अनुसार पूरोहितों के कहने पर सारी पूजा को करते नजर आए अखिलेई श्यादव ने यहाँ पर संस्क्रित में मंत्र पढ़े उन तमाम विधियों को पूरा किया जो पूरोहितों ने उन्हें बताया परिवार समेत मा गंगा की पूजा की और जहां पर भी जरूरत पड़ी अपने चाचा शियुपाल सिंग्यादव और अन्य परिवार जनों से सलाह लेते भी दिखाई दिये इटावा से प्रयागराश पहुंचे अखिलेश यादव ने यहाँ पर पूरोहितों के साथ अपने पिता के लिए शान्ति पूजा की अखिलेश यादव ने इश्वर से मांगा कि वो उनके पिता को सदगती दे अखिलेश यादव इस मौके पर भावग दिखे तो शिवपाल सिंग्यादव उनके साथ नजर आए बड़ी बात यह कि अखिलेश यादव ने यहाँ पर सनातन की सारी विधियों को पूरा किया अखिलेश खुद मंत्र पढ़ते दिखे उन्होंने अपने परिवार के गोत्र का नाम बताया जब पुरुहित ने उनसे पूछा कि आपका गोत्र क्या है अखिलेश ने कहा रावद गोत्र जो भी मागना हो माच लिवर्णी समागिये सभी मनो कामना पूर्ट जब हो जाएंगे इसलान करने परिवार समी आगाए्ट शरीकुराण, उसकतमा, पुश्वत्तमा, ब्रम Свेत्तमा बारा कलपे, चाम्भू देदे़, मन मन्दुी, समय युगे, कल युगे, कल युगे, कली कदम सब, करेक तउ, जमारत्रूनुजो, आर्य वरो कर, अर्य वरो कर, खटखल मते, उत्रेति जए, पतसव, पुरू दिन बात्र, बिक्रम सखे, बौधाउ कारे, बुध ओताउ 최जो अपना नाम लिजिए। इससे पहले हरिद्वार में भी अखलेश आदव ने विधे विधान के साथ अपने पिता का आस्ति विसर्जन किया था